बिस्मिल आर्म अर्म रहीम असलाम लेकूम वेलकम टू माई चैनल कैसे हैं आप सब आज में आप लगों से शाही हलीम के रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि बहुती जादा टीस्टी बनता है और इसका फ्लेवर और टेक्स्चर बिलकूर रेस्टूरेंट जैसा होगा जब य अगर यह रेसिपी आप लोग को पसन आए तो कैंडी लाइक शेयर कमिंट जरू कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो चलते हैं अब हम रेसिपी के तरफ शाही हलीम बनाने के लिए हमें जिन चीजों की ज़रुद पड़ेगी इसे आप लोग पहले अगर ना है सोख करकर इसके लाबाँ हाफ केजी बॉन लेस बीफ लेंगे बीफ की जगवा आप लोग मटन या चिकन भी ले सकते हैं बीफ के पीसीस बड़े रखने हैं टू मीडियम साइस की अनियन लेनी है इने स्लाइस में कट कर लेना है तीन मीडियम साइस की इसके लावा टू टेबिल स्पून भर कर जिंजर कार्लिक पेस्ट लेंगे वन टी स्पून पिसागर मसाला लेंगे और वन टी स्पून पिसी जाइफल जाइवत्री लेंगे और दोनों को फिर हम मिक्स कर लेंगे तो ये तो हो गए पिसा गर्म मसाला और जाइफल जाइवत्री इसके लावा हम तेज पत्ते लेंगे चार स्पैसिस की तरफ आते हैं वन एंड हाफ टी स्पून पिसी लाल मिर्च लेंगे वन टी स्पून पिसा धनिया लेंगे वन टी स्पून हल्दी है फो टेबिल स्पून हली मसाला लेंगे इससे हलीम का फ्लेवर बहुती जबरदस्त आएगा एड़ करने से और वन टी स्पून सॉल्ट लेंगे ये तो हो गए स्पैसिस इसके लावा वन कब भनकर वाइल लेंगे अब हम देख्ची में ओईल एट करेंगे और साथ ही इसमें हम प्यास एट कर देंगे प्यास को फ्राय करेंगे जब प्यास का कलर चेंज होने लगेगा यानि कि ये ट्रांस्पैरेंट हो जाएगी तो फिर इसमें हम देखिए प्यास ट्रांस्पैरेंट हो गई है तो फिर अब हम इसमें गोश्ट एट कर देंगे गोश्ट एट करने के बाद अध्रक लैसन का पीस्ट एट करेंगे जो दो टेबिल स्पून है दोनों को मिक्स करेंगे गोश्ट और अध्रक लैसन के पेस्ट को अच्छी तरह से पिर उसके बाद हम इसमें टमाट्रों कर देंगे टोमाटो एड़ करने के बाद, इस्पाइस एड़ करेंगे, पिसा धनिया, हल्दी, पिसी लाल मिर्च, हलीम मसाला, इसके बाद हम दो तेज पत्ते एड़ करेंगे और बाकी के दो पत्ते हम ग्रेंज के लिए रख देंगे, जब उन्हें बॉइल करेंगे तू, और अब हम पिसा गरम मसाला एड़ करेंगे, जो हमने स्पेशल किसम का बनाया है, घीयर टी स्पून, यानी के 1ंड हाफ टी स्पून, अाभी के गरम मसीले को हम आँखने चानि यूस करेंगे, लास्ट मेन, गर मसाला एट करने के बाद मसाले को खुब अच्छे से भूनेंगे देखिए इस तरह से मसाला खुब अच्छे से भून रहा है हमारा और और सेप्रेट होने लगा है मसाले से तो फिर आब हम इसमें तकरीबन एक ग्लास पानी एट कर देंगे और फिर हम पानी एट करने के बाद लिट लगा देंगे और फिर स्लो फ्लेम पर इसको पकने के लिए रख देंगे तकरीबन एक से दिर घंटे के लिए अब हम अपने ग्रेंज की तरफ आते हैं ग्रेंज को हमने बॉल करने के लिए रख दिया है इसमें तकरीबन टू लिटर पानी एट किया है और फिर अब हम हाई फ्लेम में इस वक इसको बॉइल कर रहे हैं देखिए बॉइल हो रहा है ग्रेंड तो इसके ओपर जो इंप्योरिटी जमा हो गई है हम इसे डिसकार्ट करेंगे और साथ ही इसमें हम कॉटर टी स्पून मिठा सुडा एट कर देंगे मिक्स करेंगे और फिर इसमें हम वन टी स्पून सॉल्ट एट कर देंगे ग्रेंड में सॉल्ट अलग से एट करना है वन टी स्पून और कॉर्मे का सॉल्ट अलग था जो हमने कॉर्मे में एट किया है अब हम फ्लेम लो कर देंगे बिल्कुल स्लो कर देंगे और लिड लगा देंगे और तक्रिबन डिर से दो गंटे के लिए हम अनाच को उबलने के लिए रख देंगे पकाने के लिए और साथी इसमें हम दो तेस पते भी आट कर देंगे देखिए दो से धाई गंटे गुजर चुके हैं बिल्कुल स्लो फ्लेम पर हमारा ग्रेन पक राता कोको राता तो अब ये जबर्दस सा कुक हो चुका है तमाम दाले गेहूं और जौ तक्रिबन सब ही गल चुके हैं जबर्दस से आप लोग देख सकते हैं हमने फ्लेम जो है वो आफ कर दी है और इसको एक तरफ रख दिया है साइट में अब हम कोर्मे की तरफ चलते हैं तो हमारा कोर्मा भी तक्रिबन रैडी है से हम भूनेंगे गोष गल चुका है बहुती जबर्दस से खुश्भू भी आ रही है साथ ही अच्छे से भूनेंगे इस रैसेपी को फॉलो करेंगे तो आप लोग का भी हलीम बहुती जबर्दस बनेगा अब हमने कोर्मे का गोष बहार निकाल लिया है अलग से प्लेट में और अब हम इस को श्रैट कर देंगे यानि कि इसके रेशी कर देंगे देखें इस तरह से फॉर्ट की हल्प से या आप अपने हाथों का यूज भी कर सकते हैं और फिर अगेन हम यह गोष्ट कोर्मे में एट कर देंगे मसाले में और मिक्स कर लेंगे और साथ ही हम जो हमने अनाच उबाल के रखा है ग्रेन उबाल के रखा है वो भी हम इसमें आइट कर देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर अब हम इसको ग्राइंड करेंगे मैं हैंड ग्राइंडर का यूज़ कर रही हूँ ज्यादा पतला इसको ग्राइंड नहीं करना है बारिक नहीं पीसना है ये देखिए इस तरह से टेक्स्चर रखना है तो अब ये हलीम ग्राइंड हो चुका है और अब हमने इसको चुले पर रख दिया है फ्लेम अन कर दी है और इसमें हमने हाफ कप पानी आट किया है और साथी जो पिसावा गरम मसाला हमारा बच गया था वो भी आट करेंगे हम इसमें तकरीबान हाफ टी स्पूने ये और फ्लेम को हम हाई कर देंगे जब इसमें बबल साने लगेंगे देखिए इस तरह से तो मिक्स करेंगे अच्छे से स्पून को कंटिन्यू हम चलाते जाएंगे थोड़ी थोड़ी देर में थोड़ा पानी और एट करेंगे तो अब हमने तकरीबन पॉन कप पानी समें एट कर लिया है वन थर्ट कर और अच्छे से मिक्स करेंगे 32 जबर्दस सा हलीम हमारा तकरीबन रेडी होने वाला है देखिए बबल्स से बनरेज फ्लेम अभी भी हाई है जब इस तरह से बबल्स बनने लगेंगे तो हम फ्लेम को बिलकुल स्लो कर देंगे और फिर इसको दंपर रख देंगे तकरीबन हाफ आवर के लिए तो हाफ हमारा गानिश की इंग्रीडियंट्स है यह जूलियें कट अध्रक है लैमन है कटकी आवा कुरियंडर है हर अधिया प्रेंचिली लीस है कट्की भी और ऐस है क्रिस्पी फ्राइड अनियन है यानिके तली भी प्यास है यह देखिए क्रिस्पी फ्राइड अनियन की रेसिपी मेरे चैनल में मौझूद है आप लोग देख सकते हैं इसकी रेसिपी भी इसके लावा चाट मसाला है क्वाइंटिटी आप लोग अपनी फैमिली के हिसाब से रखें तो आदा घंटा गुजर चुका है और हलीम हमारा जबरदस सा बनकर रेड़ी है आप लोग देख सकते हैं इसका टेक्स्चर इसका कलर देख सकते हैं बहुती जबरदस सा हलीम बना है अब इसे हमने एक प्लैटर्म निकाल लिया है हलीम को इसमें चाट मसाला एट कर रहे हैं ग्रीन चिली सेट करेंगे अध्रक एट करेंगे अध्रक एट करेंगे अनियन एट करेंगे फ्राइ अनियन तो यहां पर हमारा जबरदस सा इस्पेशल शाही हलीम बनकर रेड़ी है तो आई होप कि आप लोग ओको यह रेसिपी पसनाईगी इसे ठ्राइ पनमें व्य जह रहाना को नीज़laid lav helpful